तो उससे फिर मुझे अगले मैच में फिर ओपनिंग का मौका मिला तो उस मैच में मैंने आठ ओवर के मैच में सौ रन बनाए और आखिरी ओवर में लगातार पाँच सिक्स और एक फोर मारा, जो मैटर मैंने अपने टेबल पे बैठे बैठे ही सुलझा दिया था।
हम्म हम्म। ओहो। अच्छा।
एक बार मेरे पास रात में दो बजे करीब एक लड़की का फ़ोन आया।
हम्म।
नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the khabardar news. इस वक्त हम मौजूद हैं Bhopal city live Facebook group के संचालक और साथ ही साथ भोपाल के एक वरिष्ठ अधिवक्ता जो साइबर क्राइम लॉ के अधिवक्ता हैं और भोपाल की राजनैतिक सामाजिक गतिविधियों के एक सूत्रधार कहे जा सकते आनंद शर्मा जी हमारे साथ हैं और इस चर्चा में उनके व्यक्तिगत जीवन, भोपाल के राजनीतिक सामाजिक पटल को लेकर के हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ हम भोपाल को लेकर के, इसके इतिहास को लेकर के भी चर्चा करेंगे। तो आइए इस चर्चा की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो स्वागत करते हैं आपका द खबरदार न्यूज़ पर।
जी नमस्कार। नमस्कार।
तो आनंद शर्मा जी, जो सबसे पहला हमारा सवाल है, हम इस चर्चा की शुरुआत आपके व्यक्तिगत जीवन से शुरू करते हैं। प्रारंभिक स्थिति की बात करें तो आप एक अधिवक्ता हैं, तो अधिवक्ता बनने का जो एक स्वप्न था या फिर जो तो प्रेरणा थी, वो कहाँ से प्रारंभ हुई, इस बात की जानकारी आपसे चाहेंगे।
देखिए, मेरे पिताजी हमेशा से कहा करते थे कि वकील का पेशा बहुत अच्छा पेशा होता है और वकील थोड़ा तनाव मुक्त जीवन जीता है।
अच्छा।
ऐसा मेरे पिताजी बचपन से कहते थे, चूँकि मेरे परिवार में मेरे ताऊजी भी अधिवक्ता हैं, तो मेरे फादर बचपन से मतलब उनको देखते आ रहे थे, तो इसीलिए जो है मेरे फादर बहुत वकालत के पेशे की बहुत हमेशा से तारीफ़ करते थे। परंतु मैंने ऐसा कभी सोचा नहीं था कि मैं वकील बनूंगा। मैं चूँकि हमारे टाइम पे मैथ्स लेना काफ़ी एक स्टेटस सिंबल माना जाता था कि भाई मैथ साइंस लिया हुआ है और इंजीनियरिंग करेगा, तो हमारा भी कुछ ऐसा ही प्लान था।
हम्म हम्म हम्म।
इंजीनियरिंग एंट्रेंस की तैयारी करी, उसमें कुछ इतना अच्छा परफॉर्मेंस रहा नहीं, तो अच्छा कोई कॉलेज मिल नहीं पाया। फिर उसके बाद बीएससी में एडमिशन लिया और बीएससी में भी जो है हम फिजिक्स में हो गए फेल। अब फिजिक्स में फेल हो गए और चूंकि सप्लीमेंट्री आ गई थी तो नेक्स्ट ईयर जो है उसका पेपर देना होता था। पूरा साल भर जो है हमने उसकी पढ़ाई नहीं करी, बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी।
अच्छा। <laughs>
और जब ऐसा एक दिन आया कि भाई कल ही परीक्षा है, तो हमने सोचा अब चूंकि अब था कि भाई पढ़ने में उतना मन नहीं लगता था, तो हमने और उसको और टालने की कोशिश की, अब कल ही पेपर है, तो हमने सोचा रात में नौ बजे सोएंगे और दो बजे रात में उठेंगे और सुबह सात बजे पेपर था तो छः बजे उठ के पेपर देने चले जाएंगे। तो ऐसे प्लानिंग चली, तो रात में नौ बजे सोए तो बजाय दो बजे के सुबह पौने सात बजे नींद खुली। अब जब पेपर ही था पंद्रह मिनट बाद स्टार्ट होने वाला था, नहा धो के जाने लगे तो पिताजी ने देखा कि भाई ये ऐसे कैसे इतनी जल्दी उठ के कहाँ जा रहा है भाई, ये नहा धो के तैयार होके।
हाँ।
तो उन्होंने पूछा कि कहाँ जा रहे हो, मैंने बताया कि परीक्षा देने में जा रहा हूँ, फिजिक्स का पेपर है। तो उन्होंने देखा यार कभी पढ़ाई वगैरह तो करते दिखा नहीं, तो पूछा उन्होंने कि पढ़ाई की है, तो हमने कहा कोई पढ़ाई नहीं करी है।
हाँ हाँ।
तो उन्होंने पूछा कि पढ़ने में मन लगता है फिजिक्स, तो हमने कहा नहीं लगता। तो उन्होंने कहा एक काम करना बेटा, पेपर देने जाओ और लिख के आना अलविदा फिजिक्स।
<laughs>
तो अब मैंने फिर एग्ज़ाम में गया मैं पेपर देने और मैंने जाके उसमें लिखा अलविदा फिजिक्स और मैं जाने लगा। तो एग्जामिनर ने बोला मुझसे कि आप एक घंटे के पहले नहीं जा सकते। तो मैंने कहा कि क्यों? बोले आप फेल हो जाओगे। तो मैंने कहा पास करके दिखाओ अब मुझे। <laughs> तो ये मेरा जो एंड हो गया मेरा साइंस का। मेरे फादर ने मुझे जो है प्रेरित किया कि आप जो है मतलब उनका एक्चुअली मेरे पिताजी जो है गवर्नमेंट कॉलेज में प्राचार्य थे, तो उन्होंने हमेशा से ये इस चीज़ को लेके बढ़ावा दिया कि भाई बच्चे को फोर्स नहीं करना चाहिए कि उसे क्या पढ़ाई करनी चाहिए, तो एक नेचुरल वे में जो उसका ग्रो होगा वो वैसा।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो हमने फिर उसके बाद लॉ एंट्रेंस की एग्ज़ाम दी और जो है लॉ एंट्रेंस में एक रैंक लगी, तो यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिला और फिर जो है लॉ की पढ़ाई जो है हमारी चालू हुई।
हाँ।
तो इस तरीके से लॉ की फील्ड में जो है आगमन हुआ।
ये लॉ के फील्ड में आगमन हुआ आपका।
फिर उसके बाद B L L B honours किया, फिर आ, साइबर लॉ में पीजी भी किया, एल एल एम भी किया और अभी पीएचडी भी चल रहा है साइबर लॉ में।
तो साइबर लॉ में जैसे आपने किया, फिर से किया और उसके बाद अभी पीएचडी भी कर रहे हैं साइबर लॉ में, क्या किस चीज़ ने आपको प्रेरित किया साइबर लॉ के तरफ?
देखिए socialmedia पे मेरा शुरू से इंटरेस्ट रहा है। जब से मतलब पहले एक याहू मैसेंजर हुआ करता था एक टाइम पे, तो वो भी हम काफ़ी यूज़ करते थे, फिर वो बंद हुआ, फिर एक ऑर्कुट आया, फिर facebook आया, तो facebook ने तो मेरे ख्याल से पूरी दुनिया को ही बदल के रख दिया सभी की।
हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो जैसे जैसे फिर अब socialmedia का यूज़ होने लगा तो और फिर सब हमारे सारी गतिविधियाँ हमारे इंटरनेट के माध्यम से होने लगी, बैंकिंग हमारी इंटरनेट के माध्यम से होने लगी, तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि कहीं ना कहीं जो है अब ये साइबर क्राइम्स भी जो बढ़ रहे हैं, साइबर इश्यूज बढ़ रहे हैं, साइबर क्राइम बढ़ रहे हैं, तो उसकी हमें नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म इश्यूज हाँ ये
एज एन एडवोकेट हमें अपने आप को अपग्रेड करते रहना चाहिए।
हाँ हाँ हाँ। करेक्ट
तो सभी समझदार व्यक्ति वही है जो समय के साथ चले। तो मुझे इन चीज़ों में इंटरेस्ट था, इसीलिए मुझे बड़ी एक जिज्ञासा भी थी और मैं जो है मुझे लगता था कि मुझे इसका ज्ञान होना चाहिए, तो इसीलिए मैंने साइबर के क्षेत्र को चुना और उसमें मेरी पढ़ाई अभी भी कंटिन्यू चल रही है।
हाँ हाँ। हम्म अच्छा।
और एक चीज़ ये जानना चाहेंगे, आपने वकालत के बारे में बात की, हमने आपसे सवाल किया। आनंद शर्मा एक अच्छे वकील हैं, आनंद शर्मा एक वरिष्ठ समाज सेवी हैं, लेकिन एक स्कूल के विद्यार्थी कैसे थे आप?
देखिए स्कूल टाइम में तो मतलब ये कह सकते थे कि काफ़ी मैं बहुत ही शरारती टाइप का था और स्कूल में मतलब बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट भी नहीं कह सकते और बहुत ज़्यादा मतलब कमज़ोर भी नहीं थे, बस एवरेज टाइप के स्टूडेंट थे।
हम्म हाँ हाँ।
हमारे स्कूल में क्या होता था कि है ना, हर महीने में कॉपी कंप्लीट करनी होती थी। कॉपी मतलब कंप्लीट करनी होती थी कि भाई इतने यूनिट हो गए हैं तो वो आपकी कॉपी में कंप्लीट होने चाहिए आपकी भी।
हाँ हाँ।
तो मुझे याद है एक बार मैं शायद सिक्स क्लास में था या फिफ्थ क्लास में पता नहीं, तो मेरी मैथ्स की कॉपी कंप्लीट नहीं थी। तो मैंने क्या किया कि अब सबकी कॉपियाँ चेक हो रही थी, तो अब क्या हुआ कि <laughs> जो कॉपियाँ सब लोग जमा कराते हैं तो हमने भी मैथ्स में जैसे मान लेते हैं ना, तो हमने भी मान ली थी कि हमने कॉपी जमा करा दी, जमा करा दी कॉपी।
हाँ हाँ हाँ। जमा करा दी।
अब सब जमा करा दी तो सबकी कॉपी आ गई। हमने सर से कहा सर हमारी तो कॉपी नहीं आई।
हाँ हाँ।
तो सर ने कहा कोई बात नहीं, वो घर पे जाके देखेंगे अब मिल जाएगी। या देखा तो भाई वहाँ भी नहीं मिली, भाई क्लास में भी नहीं मिली, कहीं भी नहीं मिली।
हाँ हाँ।
हम रोज जाके खड़े हो जाए सर हमारी कॉपी नहीं मिल रही है।
हाँ।
तो अब जो है फिर सर ने जो है फिर एक कोई होना होशियार स्टूडेंट की हमको कॉपी दिलवाई और मैंने बोला सर अब इतना सारा तो मैं लिख नहीं पाऊंगा सर, इतना कैसे लिखूंगा सर, इतनी मोटी कॉपी, इतनी सारी यूनिट हो गई।
हाँ हाँ। करेक्ट। हाँ।
तो बोले यार तुम आखिरी की एक दो यूनिट है ना, वो एक नई कॉपी बना के लिख डालो। तो वो जो है हमने
मतलब वकीलों वाले, सफल वकीलों वाले गुण पास पहले से ही मौजूद थे स्कूल टाइम में ही।
तो वो इस प्रकार की कुछ कुछ की है मतलब हमने अपने शरारतें स्कूल के टाइम पे।
हाँ।
और शुरुआती अपोजिशन आपके फिजिक्स और मैथ थी।
शुरुआती अपोजिशन थे बट लेकिन स्टिल मेरे को मतलब मैथ्स और फिजिक्स मतलब फिजिक्स तो खैर बाद में आया।
हाँ।
मैथ्स में इतना डर नहीं लगता था मुझे, पर पता नहीं समय के साथ साथ इंटरेस्ट मेरा कम होता गया इन चीज़ों में और जबकि मालूम है हमारे टाइम पे मैथ्स को बहुत अच्छा माना जाता था, फिर सेकंड नंबर पे कॉमर्स और फिर थर्ड पे आर्ट्स जबकि अब जब जैसे जैसे हमने ग्रो किया तो हमें समझ में आया कि कोई भी सब्जेक्ट लेके आप अपना कैरियर बना सकते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो उस वक्त लेकिन ट्रेंड कुछ और था, अब कुछ ट्रेंड है, अब सब्जेक्ट्स भी बहुत सारे आ गए और अब मतलब इतने नए नए जो फ़ील्ड आ गए हैं करियर बनाने के और मतलब अब तो ऐसा है कि स्पोर्ट्स में जो देखिए आप मतलब भारत इतना अच्छा परफॉर्मेंस अभी हमने ओलंपिक में किया है तो लोग तो अब अपने बच्चे को भाला फेंक में भी जो है उतारने के लिए तैयार हैं।
हाँ हाँ। हम्म। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। हाँ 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 हाँ।
तो समय का परिवर्तन हो रहा है।
उतारने यार। तो अच्छा उस समय में आप कौन सा गेम खेलते थे? कौन सा आपका फेवरेट गेम हुआ करता था?
देखिए, मैं बचपन से मुझे क्रिकेट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है। मैं क्रिकेट मैंने खूब खेला है।
हाँ।
हालाँकि इंडोर गेम्स तो मैंने कैरम भी खेला है और बैडमिंटन बहुत सारे खेल खेलता रहा मतलब जो जनरली बच्चे खेलते ही हैं।
हाँ हाँ।
परंतु लेकिन क्रिकेट से मुझे हमेशा से लगाव रहा। शुरू से बचपन से मैं खूब क्रिकेट खेला और इनफैक्ट वकील बनने के बाद भी मेरा क्रिकेट काफ़ी चला कभी पिछले कोई चार पाँच साल पहले तक।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
और अभी भी मैंने एक संडे क्रिकेट क्लब भी बना रखा है जिसमें हम हर संडे क्रिकेट मैच खेलते हैं।
अच्छा।
मतलब वो मैंने ही क्लब बनाया रखा है तो हर संडे हम लोग क्रिकेट खेलते हैं।
हाँ हाँ हाँ। कहाँ पे खेलते हैं आप लोग?
ये मेरे एक मित्र हैं संजय बंसल जी, उनका एक इंजीनियरिंग कॉलेज है तो वहाँ प्रॉपर हम लोग पूरा पिच तैयार करके और वहाँ पे हम लोगों का मैचेस होते हैं।
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
और इनफैक्ट तीन चार मैं स्टेट टूर्नामेंट भी खेल चुका हूँ हमारे भोपाल की तरफ़ से, एडवोकेट्स की टीम से।
और जैसे आपका क्रिकेट से तो बेहतर लगाव पहले से ही रहा है, आप अच्छे खिलाड़ी भी रहे हैं, कुछ क्रिकेट की कुछ और कहानियाँ बताइए।
क्रिकेट की कहानियाँ एक एक बार 2010 में हम लोगों का बार का टूर्नामेंट हुआ था तो आठ आठ ओवर के मैच होते थे। तो अब मैं नया नया वकील बना था तो अब मुझे क्या हुआ कि उन्होंने टीम में तो लिया मतलब मैं नया नया वकील था, मैंने देखा कि यार क्रिकेट टूर्नामेंट हो रहा है तो मुझे कोई जानता नहीं था तो उन्होंने मुझे एक कोई सी टीम थी, उन्होंने मुझे ले लिया अपनी टीम में।
हाँ हाँ हाँ।
तो तीन चार ओवर में अस्सी रन का टारगेट बचा हुआ था, तब उन्होंने मुझे भेजा बैटिंग करने।
हम्म अच्छा।
तो अब इतना प्रेशर में था तो मैंने एक बाउंड्री मारी और मैं आउट हो गया। तो फिर उससे लेकिन उनको ये समझ में आ गया कि एक थोड़ा इसको खेलने की कला है इसके अंदर, ये खेल सकता है।
हम्म हम्म
तो उन्होंने मुझे अगले मैच में जो है ओपनिंग करा दी। अब ओपनिंग कराई तो मैंने फिर है ना लगातार तीन चार गेंदों में छक्के मारे। पहले ही ओवर से उन्होंने बोला था तुम तो जाके मारो। तो उसमें मैंने करीब तीन चार छक्के मारे और मैं पांचवी बॉल पे आउट हो गया। तो उससे फिर मुझे अगले मैच में फिर ओपनिंग का मौका मिला। तो उस मैच में मैंने आठ ओवर के मैच में सौ रन बनाए और आखिरी ओवर में लगातार पाँच सिक्स और एक फोर मारा।
हम्म हम्म, ओहो।
Best batsman, man of the series, man of the match, सारी सब ट्रॉफियाँ मुझे मिल गई।
<laughs> तो मतलब पहले भी मौके मिलने पे आप चौके मारते थे।
और जो
मौका मिला और अपने चौका मारा।
<laughs> जो हिंदुस्तान का गली क्रिकेट होता है तो उसमें ऐसा माना जाता है जिसके पास बैट हो वही सबसे बड़ा शहंशाह, वही कैप्टन, वही ओपनिंग करता है, सारी चीज़ें होती है। आपके भी जीवन में क्रिकेट के दौरान कभी ऐसा हुआ कि जिसको बैट हो और लड़ाई झगड़े हो गए?
नहीं नहीं, ये बचपन में तो ऐसा ही चलता था कि भाई बचपन में हाँ नहीं बिल्कुल लड़ाई भी बहुत होती थी और आ, मतलब जैसे जो इन्होंने कहा कि ना वो क्रिकेट में जो भाई स्टंप जिसने लाया है, बैट जिसने लाया है और बॉल जिसकी है, तो वो उसकी काफ़ी चलती थी।
लड़ाई भी बहुत होती है क्रिकेट के मैच में। हाँ, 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 हाँ।
ये एक सच्चाई है।
हाँ।
बचपन में भाई अगर हमारे पास भी बल्ला होता था तो हमारी भी थोड़ी रौब रहता था कि हाँ भाई, अरे नहीं नहीं भाई बल्ला है लेके चले जाएंगे हम तो घर।
एक दो बार आउट हो गए तो भी नहीं, हम आउट नहीं हैं। हाँ।
<laughs> तो और ऐसा भी कई बार होता था कि बैटिंग कर ली और बॉलिंग के टाइम भग गए घर।
भाग गए।
तो ये
पापा बुला रहे हैं।
कौन सा केस था जो आपने दिल से लड़ा और उसको जीता और आपको प्रसन्नता हुई? पैसे वैसे सब अलग बातें हैं।
देखिए, ऐसे तो मैं कोई एक पर्टिकुलर एक केस का तो मैं नहीं बता सकता, परंतु एक मैंने आपको एक मैटर बताता हूँ जो मैटर मैंने अपने टेबल पे बैठे बैठे ही सुलझा दिया था।
हाँ। अच्छा।
एक बार मेरे पास रात में दो बजे करीब एक लड़की का फोन आया
के लिए काफ़ी मतलब आपके दिल में जगह थी और आपने अभी जो सबसे बेस्ट आपका केस सुनाया वो भी आपने कोर्ट का नहीं सुनाया कि आपने किस तरह से अपनी नॉलेज का यूज़ किया, आपने किस तरह से अपने इन्फ्लुएंस का यूज़ किया होगा और केस को जीता होगा। आपने वो केस सुनाया जिसमें आपको कुछ नहीं मिला, लेकिन आपको सेटिस्फैक्शन मिला कि आपने कुछ अच्छा किया, कुछ बेहतर किया।
जिसमें मुझे कुछ नहीं मिला। देखिए क्या है कि हम, हमारी एक और ड्यूटी है। देखिए अदालतों के पास लाखों लाखों केसेस हैं ऑलरेडी, तो।
हम्म।